हर बार की तरह ट्रेन जैपूर से मुंबई जा रहे थी सुबह के करीब पांच बज रहे थी दौरान चलती ट्रेन में कुछ ऐसा हुआ जिसके बारे में आप सोच भी ने सकते उस दिन चलती ट्रेन में एक कॉंस्टेबल ने पुलिस अधिकारी समय तीन लोगों पर फाइरिं मांसी कुछ पीड़न से परिशान था वहीं जब रेलवे ने इस घटना को लेकर जानकारी दी तो उसमें कहा गया कि ट्रेन नंबर 12956 जैपूर मुंबई सूपर फास्ट एक्सप्रेस के बीफाइब कोच के अंदर दैसर और मीरा रोड स्टेशन के बीच पर फाइरिंग खीच कर भागने की कोशिश की लेकिन आरपी एफ ने उसे हतियार समेथ गिरफतार कर लिया था बताया जा रहा है कि मुंबई सेंट्रल आरपी एफ में तैनाद आरोपी चेतन ने करीब 12 राउंड फाइरिंग की ती आरोपी चेतन ने ट्रेन में तीन जगों पर रेलवे स्टेशन से जैपूर मुंबई सेंट्रल सूपर फास्ट एक्सप्रेस में चढ़ा जैपूर मुंबई सेंट्रल सूपर फास्ट एक्सप्रेस में चेतन के साथ दो अन्य कॉंस्टेबल और एसाइटी का राम भी तैनाब थे सूत्रों के मताबिक पालगर रेलवे स् शवो को पोस्ट मॉटम के लिए अस्पताल भीजा गया है जब इस मामले की पूरी जाच हुई तो पता चला कि आरोपी चेतन ने मांसिक प्रिडन की शिकायद दर्श कर आई थी और वो बहुत परिशान था बता दे आरोपी चेतन उत्तर प्रदेश के हातरस करेने वाला है प वो लोग ही फाइरिंग कर रहे हैं ऐसे में लोग बेहट डरे हुएं खबर नहीं तक तीस के साथ आप देखते रहे हैं पंजाब किस्री डॉट कॉम झाल चाल थी अबर दे बता देर में तेर हैं और को थ witches आप इवाल को चार चेता कर दिमने के हा प्रदेश कर द्यम लोग में फंदान ङूश काम